बिबादित बोल से चर्चा में रहने वाली साध्वी प्राची ने कहा है कि योगी आदित्यनात के मुख्यमंत्री बनने से उत्तर प्रदेश दूसरा पाकिस्तान बनने से बच गया। साध्वी ने कहा कि जिस तरह से यूपी की वर्तमान सरकार पिछली सरकार के कामों की जाच कर रही है उनकी सच्चाई जल्द ही लोगों के सामने आएगी। वाले लोग देश छोड़कर पाकिस्तान चले जाएं। शराब बंदी के लिए जो आवाज उठा रही है वो उचित है और योगी जी इस पर जरूर विचार करें इस मैं समझती कि उत्तर प्रदेश में शराब बंदी भी भूनी चाहिए। सपा मेता आजम खान पर जो 500 करोण की वक्त संपत्ती बेचने कब जाने का रोग लग रहा है उस पर आपको क्या कहना है। आप चिंता ना करिए आजम खान की जल्दी से जल्दी जाच होगी और वो जेल के अंदर होगी। जब सपा सरकार में लोगों को जारा जा रहा हा था। तब आप भी रामपुर गई थी आपको भी रोगने की लाग को सीचा करी लें थी प्रिसास अंतिर्टिश्चा अब योगी सरकार हैं आपकी सरकार है, क्या उन्हें इंसाब दुलाएंगी और किस सरकार बूचर खाने बन करा दिये गया क्या कहना है आपको जो वाइदा भारती जंता पार्टी ने चुनाव से पहले किया था 24 गंटे के अंदर वो अवैद बूचर खाने बंद हो गए इससे बड़ी बात और क्या हो सकती भारती जंता पार्टी जो कहती वो करके दिखाती आजम खान जैसे भारती जंता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में परिवर्चित हो गई और मुझे लग रहा है कि शायद नवरात्रों के व्रत्ना रंखे हो सम सरकार भानेत हैं इसरकार में उत्तर प्रदेश में क्या मांती है जो इसससे बढ़के हैं और सबसे पहले में मोदी जी को दिन्यवाद करती हूँ कि उत्तर प्रदेश की जनता की जनभावनाओं का उन्होंने सम्मान करके उत्तर प्रदेश में योगी जी को सीम बनाया। उत्तर प्रदेश अब उत्तम प्रदेश बनेगा, उत्तम प्रदेश पाकिस्तान बनने से बच गया है, योगी सरकार बनने के है।